Dear friends welcome to my channel और मैं Vinod Gupta health policy insurance consultant बोल रहा हूँ। मेरे दोस्तों, आज मैं बताना चाहता हूँ कि हम लोग रियल स्टेट के बिज़नेस में हैं और उसके साथ I am around fifty nine years से ओल्ड और क्यों मैंने ये हेल्थ पॉलिसी इंश्योरेंस का बिज़नेस शुरू किया है, इसके पीछे एक वजह है। पिछले 25 साल से मैं रियल स्टेट इन्वेस्टमेंट कंसल्टेंसी में हूँ और उससे पहले मैंने चार पांच गवर्नमेंट जॉब्स किए हैं। मैं बैंक में भी रहा हूँ, मैं इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में भी रहा हूँ, मैंने बीएससी बीएड करके टीचिंग में भी रहा हूँ और मैंने पब्लिक स्कूल से एजुकेशन लिया है। दोस्तों, जैसे ये कोविड का समय मैंने देखा है और कोविड के समय बहुत सारी ज़रूरतें मेडिकल की तकरीबन हर परिवार को ज़रूरत पड़ी, हमें खुद ज़रूरत पड़ी और मैंने ये देखा कि जब मेडिकल सर्विसेज हमें चाहिए थी तो उस पर सुनने में आया कि बहुत कुछ एक्सपेंसेस, बहुत कुछ खर्चा भी लोगों ने किया है। अगर आपके पास एक हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी होती तो आपका मेडिकल कवर उसके अंदर होता, क्योंकि कोई भी एक्सीडेंटल बीमारी होती है या एपिडेमिक होता है तो वो सारी की सारी कवरेज हेल्थ इंश्योरेंस कवर करके चलते हैं। इसके साथ मेरे दोस्तों, मैं बताना चाहता हूँ कि आपको पॉलिसी हमारे से ही क्यों लेनी चाहिए। आप और किसी से भी ले सकते हैं, लेकिन हमारे से भी क्यों ले सकते हैं, क्यों लेनी चाहिए। उसके पीछे एक तो हमने 20 साल की एज देखी है, 30 की देखी है, 40 की देखी है, 50 की देखी है एंड आप अप्रोचिंग 60, तो ये सारी लाइफ में कब हमें ज़रूरत पड़ सकती है, ये मानते हुए कि हमें मेडिकल हेल्थ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये सब मैंने एक्सपीरियंस किया वन। दूसरा, I too have a family, one plus one, wife husband plus दो बच्चे हैं। उसके साथ पेरेंट्स को भी मैंने देखा है, हमारे पेरेंट्स भी थे, आपके पेरेंट्स भी हैं, आगे बच्चे भी हैं। बच्चों को के साथ मेडिकल होना आज बहुत ज़रूरी है। जब हम बात करते हैं कोई भी बीमारी हमारे साथ हो जाए तो अगर हमें हॉस्पिटलाइजेशन की ज़रूरत पड़ती है तो हम देखते हैं किस हॉस्पिटल में जाया जाए। और मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि हर आदमी की फाइनेंशियल पोजीशन नहीं होती हॉस्पिटल जाने की, बट ज़्यादातर we being into middle classes, lower middle classes और जो बिज़नेस क्लासेस हैं वो बहुत स्मॉल मीडियम जिनके बिजनेसेस हैं वो लोग बहुत अच्छे हॉस्पिटल की मैं बात करूँ तो जैसे लाइक फोर्टिस हो गया, मैक्स हॉस्पिटल हो गया, अपोलो हो गया, अग्रवाल महाराज अग्रसेन हॉस्पिटल हो गया, या और भी बहुत सारे बड़े बड़े हॉस्पिटल्स हैं, तो हम उनकी बात करें, जैसे वेदांता हो गया, कोई भी स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल हो गया, कोई कैंसर हॉस्पिटल हो गया, कोई चेस्ट हॉस्पिटल हो गया, तो जब कोई प्रॉब्लम होती है तो हम बहुत अच्छे हॉस्पिटल के बारे में सुन सकते हैं, लेकिन हम अप्रोच नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आम तौर पे मान के हम चलते हैं कि बीस तीस हज़ार रुपये पर डे तो कम से कम एक हॉस्पिटल में, मीडियम हॉस्पिटल में लग जाता है। बड़े हॉस्पिटल की बात करेंगे तो रूम का खर्चा ही पाँच सात दस हज़ार रुपये हो जाता है। मेडिकल एक्सपेंसेस कितना महंगा है आप सभी को इस चीज़ के बारे में पता है। मेरे दोस्तों, अब मैं ये कहना चाहता हूँ कि हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी के बारे में जब तक आप एक अच्छे कंसल्टेंट से बात करके पॉलिसी नहीं लोगे तो आप हमेशा ही गुमराह में रहोगे। दूसरा यह है कि कौन सी बीमारी आपको है वो बीमारी आपको बतानी पड़ेगी। पीईडी बोलते हैं, प्री एग्जिस्टिंग डिजीजेज। जब आप पॉलिसी लेते हैं, किसी भी एज में लेते हैं, तो कोई बीमारी आपको है उसमें दो साल या तीन साल का पीरियड होता है, उसके बाद ही कवर होगा, जो आमतौर पे ना आप पूछते हैं ना वो बताते हैं। तो हेल्थ पॉलिसी लेते टाइम आपको बहुत ही ट्रांसपेरेंट रहना है, बहुत क्लियर रहना है, कोई झूठ नहीं बोलना कि हम में कोई बीमारी है या नहीं है, कौन सी आप दवाई ले रहे हैं, क्या आपको बीमारी है, आपका जो हेल्थ इंश्योरेंस कंसल्टेंट होगा उसको सब आपको बताना पड़ेगा, और आपको क्या बीमारी है वो बतानी पड़ेगी, सभी के बारे में ट्रांसपेरेंट रहना पड़ेगा। और मेरे दोस्तों, आपको जब भी एक हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी लेनी है तो एक अच्छे कंसल्टेंट से ही आप लीजिए। और सेलिंग करने के लिए पॉलिसी सब सेल कर रहे हैं, लेकिन मेरे दोस्तों, हमने जो लाइफ का तजुर्बा कर लिया है फॉर हेल्थ पर्पस, हेल्थ के बारे में जितना हम लोगों को एक एक्सपीरियंस हो चुका है, तो वो सारा अनुभव हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। पेरेंट्स को क्या प्रॉब्लम आ सकती है वो हम आपसे डिस्कस करेंगे, आपको कौन सी पॉलिसी लेनी चाहिए। और हम लोग स्टार हेल्थ इंश्योरेंस के साथ जुड़े हुए हैं, जिसके तकरीबन तेरह से चौदह हज़ार हॉस्पिटल्स हैं, छोटे हॉस्पिटल्स भी हैं, बड़े हॉस्पिटल्स भी हैं। Wherever you are staying in India, तो उसमें almost all the big hospitals are covered into this. These are all cashless policies. और इसके साथ में जो छोटे हॉस्पिटल्स हैं वो भी इस, इसमें इंक्लूडेड हैं। तो मेरे दोस्तों, आज मैं special video health insurance policy बेच नहीं रहा हूँ, मैं आपको अवेयर कर रहा हूँ कि आपको एक पॉलिसी होनी चाहिए। और जितनी यंग एज में आप एक पॉलिसी ले लेते हैं तो आप ये पॉलिसी लाइफ लॉन्ग आपको काम करेगी। फॉर एग्ज़ाम्पल, तीस साल की पॉलिसी किसी ने ली है और उसने प्रीमियम दस हज़ार दिया है, तो वो तीन एक साल में उसने दस हज़ार दिया, तीस साल में तीन लाख दिया, प्रीमियम बढ़ते हुए भी मान लो पाँच लाख उसने दिया तीस साल में तो उसकी सारी तो बीमारी कवर होगी और तीस साल की जिम्मेवारी उसने ले ली है। तो एक उदाहरण के तौर पे मैंने ये बताया और मेरे दोस्तों, आप अगर हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी ख़रीदना चाहते हैं, आप बड़ी पॉलिसी लीजिए, बड़ी नहीं ले सकते तो पाँच लाख रुपए के लीजिए, बट आपके पास अवश्य होनी चाहिए। अगर आप हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी ख़रीदना चाहते हैं, हम लोग स्टार हेल्थ के साथ जुड़े हुए हैं और हम सेल भी करेंगे, सर्विस आफ्टर सेल भी देंगे, आपका क्लेम है उसमें भी मदद करेंगे। तो आपको अगर कोई भी हेल्थ पॉलिसी कंसर्न बात करनी है, दिए हुए नंबर पर आप बात कर सकते हैं और हमारे से पॉलिसी के बारे में बात कर सकते हैं। टैक्स सेविंग भी है और एक अच्छे कंसल्टेंट से आप पॉलिसी लेंगे तो आपको दिक्कत कम आएगी। Thank you.